हरि ओम नमस्कार। प्रिय दर्शकों, 10 मई 2024 दिन शुक्रवार को ग्रहों के राजकुमार बुध राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। 10 मई को राजकुमार बुध मेष राशि में प्रवेश करेंगे और 31 मई तक इसी राशि में रहेंगे। बुध, जिसे बुद्धि, गणित, वाणी, कम्युनिकेशन स्किल्स का कारक माना जाता है, बैंकिंग, मार्केटिंग, बिजनेस, व्यापार आदि के लिए भी बुध को देखा जाता है। ऐसे में बुध का जो ये राशि परिवर्तन होने जा रहा है वो विभिन्न राशियों पर क्या असर डालने वाला है, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। प्रिय दर्शकों, मैं हूं एस्ट्रोलॉजर Mahesh Suta. आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि ये जो राशिफल मैं आपको बताने वाली हूं, ये राशिफल मैं आपको आपकी चंद्र राशि के अनुसार बताने जा रही हूं। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। प्रिय दर्शकों, मेष राशि वालों के लिए बुध का ये गोचर प्रथम भाव में होने जा रहा है। बुध आपके तीसरे भाव के स्वामी और छठे भाव के स्वामी होकर प्रथम भाव में गोचर करने जा रहे हैं। ऐसे में आपको व्यापार संबंधी लाभ इस गोचर काल में हो सकता है। अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो संभावना है कि आपको उसमें लाभ प्राप्त हो, आपका बिजनेस इस गोचर काल में अच्छा चले। जीवन साथी के साथ भी इस गोचर काल के दौरान आपके रिश्ते अच्छे रहेंगे। वैवाहिक जीवन आपका इस गोचर काल के दौरान अच्छा रहने वाला है। बात करें अगर स्वास्थ्य की, तो हाँ, स्वास्थ्य में थोड़ा आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत रहेगी। स्वास्थ्य को लेकर थोड़े सावधान रहें। त्वचा संबंधी रोग, स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स अगर आपको पहले से ही है तो उसका ध्यान रखें, अन्यथा इस गोचर काल के दौरान स्किन रिलेटेड कोई भी परेशानी आपको होने की संभावना है। सिर दर्द आदि की समस्या भी इस गोचर काल के दौरान आपको रह सकती है, तो उसका आपको ध्यान रखना है। इस समय के दौरान आपको दूसरों पर विश्वास अधिक नहीं करना है, आंखें मूंद कर किसी पर विश्वास ना कीजिए। और हो सकता है कि उधार चुकाने के समय आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम इस गोचर काल के दौरान आए, उधार चुकाने में आपको थोड़ा सा संघर्ष करना पड़े। जैसे कि मैंने पहले ही बताया है कि कारोबार में, व्यापार में तरक्की के योग है, परंतु मेहनत करने से पीछे ना हटे, अन्यथा लाभ कम प्राप्त होगा।
आइए अब बात करते हैं दूसरी राशि की, जो कि है वृषभ राशि। प्रिय दर्शकों, वृषभ राशि के लिए बुध का ये गोचर द्वादश भाव में होने जा रहा है, बारहवें भाव में होने जा रहा है। प्रिय दर्शकों, मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये राशिफल मैं आपको आपकी चंद्र राशि के अनुसार बताने जा रही हूँ। बुध आपके द्वितीय भाव के स्वामी और पंचम भाव के स्वामी होकर बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं। ऐसे में बुध का ये गोचर ज़्यादा शुभ तो नहीं कहा जा सकता, क्योंकि व्यर्थ के खर्चे इस गोचर काल में आपके होंगे। अधिक खर्च इस गोचर काल में आपका हो सकता है। आपकी सेविंग्स जो हैं वो हो सकता है कि ज़्यादा खर्च में ही जाए और ज़्यादा सेविंग्स भी आप ना कर पाएँ, ज़्यादा बचत आप ना कर पाएँ, धन संचय आप ना कर पाएँ इस गोचर काल के दौरान, ऐसा हो सकता है। प्रिय दर्शकों, पंचम भाव के स्वामी जब द्वादश भाव में गोचर करेंगे तो ऐसा देखने में आ सकता है कि संतान संबंधी कोई ना कोई परेशानी आपको इस गोचर काल के दौरान आ सकती है। संतान से कोई वैचारिक मतभेद आपका इस गोचर काल के दौरान हो सकता है। विद्या संबंधी परेशानियां आपको आ सकती हैं। विद्या में कोई बाधा आप इस गोचर काल के दौरान फील कर सकते हैं या कंसंट्रेशन लेवल में आपके कमी इस गोचर काल के दौरान आ सकती है। अगर बात करें उन विद्यार्थियों की जो विद्या संबंधी विदेश यात्रा करना चाहते हैं तो उनके लिए ये गोचर काल सहायक रहेगा। विदेश जाकर अगर आप विद्या प्राप्त करना चाहते हैं तो ये गोचर काल उसमें आपका सहायक रहेगा। बिजनेस में कोई ना कोई परेशानी आपको देखने को मिल सकती है। छठे भाव पर बुध की दृष्टि होने से ये भी देखा जा सकता है कि आपको इस गोचर काल के दौरान ऋण लेने और ऋण देने से बचना चाहिए, अन्यथा आपको हानि हो सकती है।
आइए अब बात करते हैं अगली राशि की, जो कि है मिथुन राशि। मिथुन राशि के लिए बुध का ये गोचर एकादश भाव में होने जा रहा है। प्रिय दर्शकों, मैं आपको ये बता दूं कि ये राशिफल मैं आपको आपकी चंद्र राशि के अनुसार बताने जा रही हूँ। बुध आपके प्रथम भाव के स्वामी होकर और चतुर्थ भाव के स्वामी होकर एकादश भाव में गोचर करने जा रहे हैं।
बुध का ये गोचर जो कि आपके एकादश भाव में होने जा रहा है, ये आपके लिए शुभ समय लेकर आने वाला है। प्रिय दर्शकों, एकादश भाव जिसे कि लाभ भाव भी कहा जाता है, तो ऐसे में लाभ भाव में बुध का ये गोचर आपके लिए लाभ के रास्ते खोलने वाला है, आपके लिए लाभ के नए रास्ते बनाने वाला है। इस गोचर काल के दौरान आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी।
अपनी संतान के साथ आपके रिश्ते मधुर होंगे। संतान की ओर से आपको सुख प्राप्त होगा इस गोचर काल के दौरान। और जहाँ तक बात की जाए प्रेम जीवन की, तो प्रेम जीवन के लिए भी ये गोचर काल आपके लिए अच्छा रहने वाला है। प्रिय दर्शकों, इस गोचर काल के दौरान आपको मान सम्मान की प्राप्ति होने वाली है। धन लाभ आपको इस गोचर काल के दौरान होने वाला है। कारोबार में तरक्की, कारोबार में धन लाभ आपको इस गोचर काल के दौरान मिलने वाला है। तो ये जो गोचर काल है आपके लिए शुभ रहने वाला है। आइए अब बात करते हैं अगली राशि की, जो कि है कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए बुध का ये गोचर दशम भाव में होने जा रहा है। प्रिय दर्शकों, बुध आपके तृतीय भाव के स्वामी होकर और द्वादश भाव के स्वामी होकर आपके दशम भाव में गोचर करने जा रहे हैं। मैं आपको पहले ही बता दूं कि मैं ये राशिफल आपको आपकी चंद्र राशि के अनुसार बता रही हूँ। तो दशम भाव पर जो बुध का ये गोचर होने जा रहा है, उससे आपको अपने कार्यस्थल पर अधिक संघर्ष करना पड़ेगा। आपको सफलता प्राप्त करने के लिए इस गोचर काल में अधिक स्ट्रगल करना पड़ेगा, अधिक मेहनत करनी पड़ेगी। उतार चढ़ाव आपके कार्यक्षेत्र में इस गोचर काल के दौरान आ सकते हैं। अगर आप विदेश से जुड़कर कोई कार्य करते हैं या विदेश में जाकर नौकरी करना चाहते हैं तो ये गोचर काल आपके लिए अच्छा है, शुभ फल प्रदान करने वाला है। विदेश में जाकर नौकरी करने के लिए ये गोचर काल आपकी फेवर में है। प्रिय दर्शकों, इस गोचर काल के दौरान आपको भौतिक सुखों की प्राप्ति तो होगी, परंतु आपको संघर्ष अधिक करना पड़ेगा। आपके पुरुषार्थ से, आपके पराक्रम से, आपकी मेहनत से ही आपको इस गोचर काल के दौरान सफलता मिलेगी और भौतिक सुख प्राप्त होंगे। आइए बात करते हैं अगली राशि की, जो कि है सिंह राशि। प्रिय दर्शकों, मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये राशिफल मैं आपको आपकी चंद्र राशि के अनुसार बताने जा रही हूँ। बुध आपके नवम भाव में गोचर करने जा रहे हैं। बुध आपके द्वितीय स्थान के स्वामी होकर और एकादश स्थान के स्वामी होकर नवम भाव में गोचर करने लगे हैं। ऐसे में आपको आपके भाग्य का भरपूर साथ इस गोचर काल के दौरान मिलेगा। आप जितनी मेहनत करेंगे, भाग्य भी आपका उतना साथ देगा।
आपकी इनकम के सोर्सेज बढ़ेंगे। इस गोचर काल के दौरान आपके आय के स्रोत, आय के साधन बढ़ने वाले हैं, जिसके फलस्वरूप धन लाभ के लिए भी आपके लिए ये गोचर काल अच्छा रहने वाला है। धन लाभ भी आपको एक से अधिक स्रोतों से, एक से अधिक सोर्सेज से होने वाला है। धन संचय की स्थिति देखा जाए वो भी अच्छी रहेगी और धन लाभ भी आपको इस गोचर काल के दौरान अच्छा होने वाला है। भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। कोई यात्रा अगर आप करते हैं तो उससे आपको लाभ प्राप्त होगा। हायर स्टडीज़ के लिए ये गोचर काल अच्छा रहने वाला है। उच्च शिक्षा प्राप्त अगर आप करना चाहते हैं तो ये गोचर काल उसमें सहायक रहेगा। बात अगर की जाए विदेश से जुड़कर विद्या प्राप्त अगर आप करना चाहते हैं, विदेश जाकर अगर आप विद्या प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये गोचर काल शुभ रहने वाला है। तो ओवरऑल देखा जाए सिंह राशि वालों के लिए भी ये गोचर काल अच्छा रहने वाला है, भाग्य का भरपूर साथ दिलाने वाला है। आइए बात करते हैं अगली राशि की, जो कि है कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए बुध का ये गोचर अष्टम भाव में होने जा रहा है। प्रिय दर्शकों, बुध आपके प्रथम भाव के स्वामी और दशम भाव के स्वामी होकर अष्टम भाव में गोचर करने जा रहे हैं। ऐसे में हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम आपको इस गोचर काल के दौरान आ सकती है। अपने स्वास्थ्य का आपको बेहद ख्याल रखना चाहिए इस गोचर काल के दौरान। त्वचा संबंधी कोई प्रॉब्लम, त्वचा रिलेटेड, स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स आपको इस गोचर काल के दौरान देखने को मिल सकती है, या नसों से संबंधी अगर आपको कोई प्रॉब्लम है पहले से ही तो आपको अपना पूर्ण ख्याल इस गोचर काल के दौरान रखना चाहिए। प्रिय दर्शकों, इस गोचर काल के दौरान अध्यात्म की ओर आपकी रुचि बढ़ सकती है। गुप्त विद्याएं, ज्योतिष, तंत्र मंत्र, ऑकल्ट साइंस आदि में भी इस गोचर काल के दौरान आपकी रुचि बढ़ सकती है। अगर आप सीखना चाहते हैं, अगर आपका इंटरेस्ट इन चीज़ों में है तो ये गोचर काल उसमें सहायक रहेगा। अगर प्रोफेशनल लाइफ की बात करें, कार्य क्षेत्र की बात करें तो संघर्ष अधिक आपको इस गोचर काल के दौरान करना पड़ेगा। उतार चढ़ाव आपको इस गोचर काल के दौरान अपने प्रोफेशनल लाइफ में देखने को मिल सकता है। अधिक संघर्ष, अधिक मेहनत करने के बाद ही आपको आपके कार्यक्षेत्र में इस गोचर काल के दौरान लाभ प्राप्त होगा। प्रिय दर्शकों, ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने बताया है छह राशियों के बारे में कि उनके लिए बुध का ये गोचर काल कैसा रहने वाला है। धन्यवाद। हरि ओम।
वारणासी।